Welcome aspirants, this is my channel science with Sakshi और ये जो वीडियो है यहाँ हम डिस्कस करते हैं फिजिक्स के बहुत चर्चित न्यूमेरिकल क्वेश्चंस के बारे में। जो भी आप गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं, जहाँ भी साइंस के सिलेबस को पूछा जाता है तो वहाँ फिजिक्स के जैसे भी न्यूमेरिकल्स बनते हैं वो सारे पॉपुलर न्यूमेरिकल का कलेक्शन ये सीरीज है जो आप यहाँ पे देख रहे हैं। आज का सेशन नंबर एट है। इससे पहले हमने वन से लेकर सेवन सेशंस में डिफरेंट पॉपुलर न्यूमेरिकल्स का डिस्कशन आपको दिया है। मैं वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि ये जो चैनल है Science with Sakshi, यहाँ आप साइंस के डिफरेंट टॉपिक के सिलेबस का कवर आप यहाँ पे देखेंगे। सारे टॉपिक्स का डिस्कशन है, बहुत सारे एमसीक्यूज हैं, प्लेलिस्ट में आपको सारे एमसीक्यूज मिल जाएंगे। आज का जो पॉपुलर क्वेश्चन का डिस्कशन है वो है बिजली बिल से, यानी कि बिजली के यूनिट्स आप एक महीने में कितने यूनिट्स का कंजप्शन करते हैं, क्या बिजली बिल बन सकता है, इस चीज़ को कैसे निकालेंगे, ये चीज़ आज के सेशन में हम सीखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला न्यूमेरिकल देखें, क्या लिखा है कि एक 200 वाट इलेक्ट्रिक बल्ब का उपयोग दिन में 10 घंटे किया जाता है, तो 30 दिनों में ऊर्जा की कितनी इकाइयां खपत होगी। यहाँ से आपको पता होना चाहिए कि ऊर्जा की इकाइयां यानी कि यूनिट को निकालने का क्या फॉर्मूला होता है। यूनिट को निकालने का फॉर्मूला होता है volt into ampere into hour और इसको डिवाइड करते हैं थाउजेंड से। यहाँ ध्यान रखिए वोल्ट इनटू एम्पियर, इसे आप लिख सकते हैं क्या, V into I into hour upon thousand. आपको बहुत अच्छे से पता है पावर बराबर क्या होता है, V into आई होता है। और बहुत बार क्वेश्चन में आपको डायरेक्ट पावर दे दिया जाता है, ठीक है, डायरेक्ट शक्ति दे दी जाती है कि कितने वॉट का बल्ब है, ठीक है। तो यहाँ पे कितने वॉट का है, 200 वाट का है। तो डायरेक्ट आप क्या लिखेंगे, यूनिट को निकालने का तरीका P into our, P का मतलब शक्ति, वॉट कितने वॉट का बल्ब है, कितने घंटे आप एक दिन में जला रहे हैं, और इसको आप डिवाइड करते हैं थाउजेंड से, इसलिए क्योंकि ये जो यूनिट आती है वन यूनिट, ये किसके बराबर होती है, वन किलो वाट आवर के बराबर होती है। फिर से देखिए क्या बताया मैंने, क्वेश्चन में दे रखा है कि 200 वाट का बल्ब है। क्वेश्चन को ध्यान से देखिए क्या लिखा है, 200 वाट का बल्ब है और कितने देर के लिए जलता है, समय कितना है, तो 10 घंटे के लिए। और यहाँ पे वन यूनिट, बिजली का वन यूनिट किसके बराबर होता है, वन किलो वाट आवर के बराबर होता है। और वन यूनिट, यूनिट निकालने के लिए, बिजली की यूनिट निकालने के लिए आप क्या करते हैं, पावर इनटू आवर।
और डिवाइड करते हैं थाउजेंड से, क्योंकि ओवरऑल आपको किसमें चाहिए, ये किलो वाट में चाहिए, किलो वाट में चाहिए, इसलिए आपने थाउजेंड से यहाँ पे डिवाइड कर रखा है। अब कितने वाट का है, 200 वाट का है। कितने घंटे जल रहा है एक दिन में, 10 आवर पर डे एक दिन में। तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं एक दिन, है ना, एक दिन में कितने यूनिट उठ रहे हैं, तो दो यूनिट पर डे। लेकिन क्वेश्चन में कितने दिन के लिए पूछा है, थर्टी डेज के लिए, फॉर थर्टी डेज, तीस दिनों के लिए कितना यूनिट आएगा। तीस दिनों के बारे में बात कर रहे हैं तो इस दो को आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तीस दिन से, और आंसर आ जाएगा सिक्सटी यूनिट। तो थर्टी डेज में, तीस दिनों में, तीस दिनों में जो यूनिट है वो कितना उठने वाला है, तो आप पर डे यूनिट को तीस से मल्टीप्लाई कर देंगे, एक दिन में दो यूनिट तो तीस दिनों में तीस इंटू टू सिक्सटी यूनिट आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब ऑप्शन पे चलते हैं, एक बार यहाँ भी देख लें। सिंपल सा हमने यूनिट पर डे निकाला, एक दिन का, एक दिन का यूनिट कितना आ जाएगा, दो सौ इंटू दस डिवाइडेड बाई थाउजेंड, ये आ जाएगा टू यूनिट्स। और हमने इसको तीस दिन के लिए निकाल दिया फॉर थर्टी डेज, तीस इंटू टू कितना आ जाता है, सिक्सटी यूनिट आ जाएगा, सिक्सटी यूनिट। ये आपका आंसर हो जाएगा option number A. Next question चलते हैं। एक सौ वाट का बिजली का बल्ब बीस घंटे जलता है तो पाँच रुपये प्रति यूनिट की दर से विद्युत खर्च क्या होगा। यहाँ आपसे इलेक्ट्रिक बिल पूछा है, इलेक्ट्रिक बिल खर्चा कितना आएगा। तो खर्चा जानने के लिए आपको पता होना चाहिए कि कितना यूनिट उठा है ना, कितना यूनिट बिजली आपने खर्च की है, ये आपको पता होना चाहिए। तो फिर से आप यूनिट निकालते हैं, कितने यूनिट हो जाएंगे, सौ वाट का है, बीस घंटे के लिए जल रहा है और आपसे प्रतिदिन का ही पूछा है, है ना, आपसे यहाँ पे एक महीने या तीस दिन का नहीं पूछा है। बस इतना ही करें, आप डिवाइड करेंगे थाउजेंड से, कितना आ जाएगा, दो यूनिट। कितने यूनिट बिजली खर्च हुई है, दो यूनिट। और एक प्रति यूनिट का खर्च कितना है, पाँच रुपए है, तो दो यूनिट का खर्च कितना आएगा, कॉस्ट ऑफ टू यूनिट कितना आ जाएगा, फाइव इंटू टू दस रुपए। कितना आंसर आ जाएगा, दस रुपए। क्यों हुआ, क्योंकि एक यूनिट का दाम कितना दे रखा है, पाँच रुपए, और आपके खर्च कितने हुए हैं, दो यूनिट खर्च हुए हैं, तो पाँच इंटू टू कितना हो जाएगा, टेन रुपीज आपके बिल आने वाले हैं, ठीक है। तो ये रहा दूसरे क्वेश्चन का डिस्कशन। तो ये जो दोनों क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा बहु बहुचर्चित पॉपुलर क्वेश्चंस हैं। ये एक क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में आपको देखने को मिलते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा, आपको चीज़ें समझ आई हैं कि नहीं, क्लियर हुआ है कॉन्सेप्ट, तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताएं। ये वीडियो सीरीज़ एट नंबर है, इससे पहले हमने वन से सेवन तक बहुत सारे न्यूमेरिकल को कवर किया है। सारे वीडियोस को आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं और ज़रूर से ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो की सीरीज़ कैसी लग रही है। और अगर आपको ये सेशन पसंद आता है तो प्लीज़ वन लाइक ज़रूर देंगे, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें चैनल को। Yes, thank you.